दोस्तों नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पीजे लगसे क्लासेज और पीजे नर्थ सिंग हब के सी यूट्यूब चनलब दोस्तों वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्तान CHO और राजस्तान A&M की जो बरती हुई थी जिसके एक्जाम हो चुके है क्रमसर जो है 3 मार्च और 3 फरवरी को उसके डिवी से रिलेटेड बहुत सारे लोगों की लगतार क्वेरी जा रही थी कि सर पहले किसकी डिवी होगी कौन करवाएगा डिवी कैसे ऑनलाइन ओफलाइन होगी डिवी और इसके साथ-साथ जो है डिवी की डेट क्या रहने वाली है तो पूरी जानकारी दूँगा वीडियो के साथ हम तक बने रहे हैं साथ-साथ चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइबर रहने वाली है तो सारे लोग सब्सक्राइब कर लो इसके साथ-साथ जो है वीविन परकार की जानकारिया और न्यूस कटिंग बगेरा मतलब मोस्ट इंपोर्टेंट जो कि आपके लाइफ के लिए और आप सब लोगों के लिए हमेशा की जो न्यूस होती ह जोगी most important रहती है वो जो है PG लग्षे classes टेलीग्राम चैनल में आपको मिलती रही टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के description box में या फिर टेलीग्राम पे जाएं PG लग्षे classes सर्च करके अभी join कर लिजएगा जी है DV schedule संबंदित विवागी जारी करें कहने का मतलब इससे दो तात पर ही निकलते है पहली बात तो ये है ये जो CHO की DV है ये आपके GNM की DV complete होने के बाद ही वो पाई है ठीक है कहने का मतलब time 15 जिनका आस-पास लग सकता भी भी और उसके बाद जो दूसरा doubt clear हुआ है वो है कि A&M और CHO मैंसे पहले किसकी होगी तो पहले CHO की DV होगी फिर A&M के जितने भी candidate है उनके DV जितने भी साथी CHO और A&M के है वो लगतार हमारे साथ जुड़े चैनल पर नजब सब्सक्राइब और Telegram चैनल को ज़रू जोइन करे लिंक वीडियो को डिसक्राइब या फिर टेलिग्राम पर जाएं पीजे लक्से क्लास से सर्च करके जोइन करें अब बात आती है DV की schedule की तो document verification schedule जो है वो संबंदित्य विबाग मतलब दोनों वरतिया NHM की है National Health Mission की तरफ से ये वरतियां करवाई जारी है जिसको करवाने वाली agency जो है अब मैं आपको बताते हूँ schedule जो है वो मैंने अभी बता है 15 दिन का स्पास लगेगा लेकिन वो जो जारी करने वाला विबाग होगा वो NHM रहेगा अब एक और सबसे जधा बड़ी बात यह है कि लोगों को जो सवाल खाए जा रहा है कि online होगा या offline होगा ठीक है मतलब online और offline तो इन में दोना मैसी मैं आपको बता देता हूँ सीधी शट बात यह है government का एक rule है अभी जो निकाला उनों है और एक software निकाला है जिसके तहत online DV होने की chances ज्यादा है लेकिन अगर record देखा जाए जहां पर एक handling का तरीका होता है पहली बार DV करवाएगा इसका मतलब वो offline भी करवा सकता है मतलब 60-40 का ratio रहेगा 60% chances है कि वो online DV होगी 40% जो है वो हो सकता है कि offline DV हो जाए आपको क्या लगता किस DV में जो है आपको ज्यादा सभूलियत है वो हमें बताए document verification का process online होने चाहिए और offline होने वो comment box में जरूर बताए हम भी आपकी Twitter handle पर पीजलक्से classes के नाम से हमारे एक Twitter handle है जरूर आप follow करें हमें Twitter पर जाके वहां पर हम आपके आवाज उठाने का प्रयास करेंगे online चाहोगे तो online और offline चाहोगे तो हम Twitter के माधियम से offline भी है वहां पर आपके आवाज उठाने का प्रयास करेंगे तो सारे लोग अपने CJ बताए इसके साथ साथ इसके अलावा कुछ भी पूजना हो CHO और A&M DVC-related तो हमें आप जरू पूछ सकते हैं comment box में ठीक है और इसके जब आई थिंक कि सारे doubt आपके clear होगे कि कौन सी डेर्ट रहने वाली है कौन करवाएगा कौन offline होगी या online होगी इसके साथ साथ जो है कौन सी पहले होगी यूटीब चैनल और पीजे नर्सिंग अब यूटीब चैनल पर आपको सारी जान करें मिलती रहेगी दोनों चैनल को अभी आप सब्सक्राइब कर ले ना कैसे लगी जान करें comment box मता है वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेर अवस्टे करें अधिक साथ दिलोगा तक थैंकि सो मच जैन बंदे बातर